हाय फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं Kuwait Hindi News. दोस्तों, कुवैत से कुछ अपडेट है सभी प्रवासी को लेकर। पहली अपडेट कुवैत एयरवेज को लेकर है। कुवैत डीजीसीए की तरफ से बताया गया है कि कुवैत एयरवेज फुल्ली कैपेसिटी के साथ काम करेगी और भी कई डेस्टिनेशन को जोड़ा गया है। कोरोना के कारण कुवैत एयरवेज भी काफ़ी लॉन्ग टाइम से खड़े रहा था, उसकी सर्विस बंद की कर दी गई थी, लेकिन अभी कुवैत एयरवेज की सर्विस तकरीबन सभी कंट्री के अंदर आना जाना चालू है। कुवैत एयरवेज एक ऐसा एयरवेज है जो कि सभी डेस्टिनेशन के लिए ज़्यादातर डायरेक्ट फ़्लाइट का संचालन करती है। अगर हम इंडिया, दिल्ली, मुंबई, चेन्नई, कोलकाता, हैदराबाद की बात करें तो कुवैत एयरवेज डायरेक्ट फ़्लाइट चार घंटा से साढ़े चार घंटा टाइम लेता है और हमें डायरेक्ट छोड़ देता है। उसके अलावा प्राइस की बात करें तो अभी प्राइस नॉर्मल हो गया है। कोविड नाइन्टीन के कारण ज़्यादा प्राइस था, लेकिन अभी नॉर्मल हो गया है। कुवैत से अगली अपडेट कुवैत गवर्नमेंट की तरफ से अनाउंसमेंट किया गया है कि जितने भी फ्रंट लाइन वर्कर है सभी को बोनस दिया जाएगा। कोरोना काल में हार्ड ड्यूटी किए हैं उनका उन्हें बोनस दिया जाएगा। कुवैत मिनिस्ट्री के तरफ से पचास हज़ार वर्कर हैं जिनका सिलेक्शन हो गया है। मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ में किसी तरह का कॉन्ट्रैक्ट बेस पे काम कर रहे हैं उन लोगों को बोनस नहीं दिया जाएगा। जो डायरेक्ट मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ में काम करते हैं उनको बोनस मिलेगा। कुवैत के अंदर साठ साल से ज़्यादा उम्र के हैं तो आप इस वीडियो को ज़रूर देखें, उनका एकामा रिन्यू होगा, लेकिन जिसके ऊपर केस है, एकामा को लेकर फ़ाइन है, उसका नहीं होगा रिन्यूअल जब तक वो केस फाइनल सॉल्व ना हो जाए, जब तक उसके ऊपर आरोप है। लेटेस्ट कोरोना का अपडेट देख लेते हैं। कोरोना का नया केस चार हज़ार चार सौ पैंतालीस आया है, तीन डेथ भी हुआ है, पाँच हज़ार एक सौ पचास रिकवरी हुआ है। कुवैत से सारी खबर देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करें।